बुड बॉर्णिंग स्टुडेंट्स मैं कीरती परोहा कक्षा वार्वी की जीविग्यान की क्लास में आपका बहुत स्वागत करती हूं और बच्चो आज हम आपके यूनिट 2 के अंत्रगत लिंग सहलगनता से सम्बंदित हीमोफीलिया बीमारी जो है उसके बारे में अध्यान करेंगे चलिए बच्चो शुरू करते हैं पहले हम इसका थोड़ा सा डीटेल एकाउंट समझेंगे हमोफीलिया एक ऐसा लिंग सहलगन गुण है जो अनुवाशिक बीमारी के रूप में पाया जाता है यह सभी लिंग सहलगन बीमारियों में सबसे खतरनाग बीमारी है इस बीमारी से युक्त व्यक्ति के रुधिर में बहुत देर से ठक्का बनता है एक सामानी व्यक्ति में रुधिर वाहिनी कटने के दो से आठ मिनित बार ठक्का बन जाता है जबकि इस बीमारी वाले मनुष्य के रक्त का ठक्का बनने में आदे घंटे से 24 घंटे तक लग जाता है इस इस्तिती में मनुष्य की थोड़ी सी चोट भी खत्रे का कारण बन सकती है और व्यक्ति के मृत्यू भी हो सकती है इस बीमारी का अब तक कोई भी दबा ग्यात नहीं हो सकी है केवल रख ताधान अर्थार ब्लेड ट्रांस्फ्यूजन ही इस बीमारी का इलाज है हीमोफीलिया को ब्लीडर्स डिसीज तरह ब्लीडर्स रोक के नाम से भी जानते हैं अब तक दो प्रकार की हीमोफीलिया का पता लग चुका है हीमोफीलिया एक ऐसी लिंग सहल अपने गुण है जो अनवांशिक बीमारी के रूप में होता है और यह सबसे ज़्यादा खतरनाक बीमारी है क्यों क्योंकि नॉर्मल यदि आपको चोट लगती है और आपके शरी से रक्त बहता है तो दो से आट मिनिट में क्या रक्त का ठ ब्लड क्लॉटिंग हो जाती है वहाँ पर लेकिन यदि कोई व्यक्ति रोग से ग्रसित है तो उसमें ब्लड क्लॉटिंग होने के लिए हाफ एंवर से ले करके 24 अर्स तक लग जाता है जो कि खतरना कि क्योंकि अदि ब्लड क्लॉटिंग नहीं हुई तो आपके शरीर का सार स्क्राइब जो है ध्रकार साइफ़ला से कमी से कमय से होताँ होता है अिक मूं बंधनर्चा पर आप प्रभावी रूप में पाया जाता है कि रभावी जो है वो इस लिंग गुण शूत्र के दूसरे गुण सूत्र पर पाया जाता है अध्यान की सुविधा के लिए जिन्स को है ट्था टेपिट लेख से व्यक्त करते हैं इस्तριों में हेमोफिलिया का आप रभावी जीन दोनों गुण सूत्रों में पाया जाता है तब यह हीमोफिलिक होंगी यदि अर्थार यदि इस त्रियों में एक ही गुण सूत्र पर पाया जाएगा तो वो हीमोफिलिक नहीं होंगी सिर्फ कैरियर होंगी लेकिन यदि पुरुष में पुरुष में तो एक ही एक्स लिंगुण सूत्र होता है तो उसमें अगर पाया जाएगा तो पुरुष हमेशा हीमोपीलिक से ग्रसित हो जाते हैं वो कभी वाहक नहीं होते इसकी एक सिचेशन हम यहां डिसकस कर रहे हैं कि यदि मान लीजिए इस्त्री कैसी है वाहक है कैरियर है तो इसका एक एक्स क्रोमोजोम जो है लिंगुण सूत्र वो कैसा है नॉर्मल है और दूसरे पर एच हीमोपीलिक वाहक के रूप में मौजूद है अब अगर इसकी सामाने पुरुष से होती है तो इसका पुरुष में क्या है लिंगुण सूत्र में एक एक्स और यहां पर इसके एक्स गुरुष सूत्र पर कोई भी हीमोफिलिक करेक्टर मौजूद नहीं है अब जब इनके गैमीट बने तो वहां किस तरीके गैमीट बने नॉर्मल एक्स सामाने पुरुष के गैमीट बने तो कैसे बने एक नॉर्मल एक्स और एक वाय बना यह युगबख बने जब इनके क्रॉसिंग की संभावना हम देखते हैं तो नॉर्मल एक्स इस तरीका और नॉर्मल एक्स पुरुष का मिलकर के बनाते हैं एक्स इसका मतलब जो बच्च से करता है तो लड़की कैसी होगी वाहक होगी लेकिन हेमोफिलिक नहीं होगी क्योंकि एक यह आप्रभावी हो जाता है यहां पर आकर तीसरी कंडीशन हम देखें तो हम पाएंगे कि महिला का प्रभावी वाला जो हीमोफिलिक एफेक्टेट जो गोजों में एक्स एच पुरुष के वाय से मेल करता है तो यहां पर एक ही गुरसूत्र है और उस पर अगर यह हीमोफिलिक करेक्टर मौजूद है तो यह कैसा हो ज कि वाय से मेल खाता है तो उत्पन संतानपुत्र होगी लेकिन वह कैसा होगा सामान ने होगा क्योंकि इस पर कोई हीमोफिलिक करेक्टर मौजूद नहीं है तो बच्चों यह एक पॉसिबिलिटी थी जो हमने आपको बताई इसके अलाबाद दूसरे भी पॉसिबिलिटी हो हैं अगला पाइंट के हीमोफिलिक लोग जो होता एंग वह कैसे होता है जननकोशीका में उत्परिवर्तनिया म्यूटेशन के कर्म आपको पता है जो उत्परिवर्तन के द्वारा भी समाप्त हो सकता है जब यह उत्परिवर्तन उत्परिवर्तन आप्रभावी जीन को पुना नॉर्मल कर दे पहले नॉर्मल कंडिशन आई उसके बाद फिर और यह तब तक रुनिंग में हो जाएं जब तक उस्क्रोमोजोम में सेकेंड टाइम मुटेशन होकर के वह जो नॉर्मल ना हो जाए हीमोफिलिय विमारी आपको पता है यह विमारी इंग्लेंड की महरानी विक्टोरिया में उत्परिवर्तन के कारण पैदा हुई थी इनको क्या हुआ था एक हीमोफिलिक लड़का तथब दो वहाग लड़कियां पैदा हुई अब क्या होता है चूकि शाही परिवार में शादी करेगा इससे यह विमारी जो थी वो युरूप के कई शाही परिवारों में फैल गई इस लिए इस विमारी को क्या कहते हैं शा करण यह विमारी होती है विमारी कुछ नहीं यह क्या कर रहा है वो जो सहायक पदार्त जो रक्त के ब्लड क्लॉटिंग के लिए जरूरी है उसको उसका परिवरतन रोक देते हैं निर्वानी रोक देते हैं तो आगे काम को ही नहीं पाता तो बच्चों यह थी लिंक सहल किया रोक नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के पार्ट को डिस्कुस करेंगे थाइंगे